Hello friends, welcome to this lesson, welcome to my YouTube channel. तो इस vedio के अंदर हम क्या पढ़ने वाले हैं, plant tissue culture. ओके, उसके अंदर maintenance, उसका nutritional requirement क्या क्या होते हैं उसके plant tissue culture के लिए और उसके application और उसकी यूजेस plant tissue culture के, इस vedio के अंदर हम पूरा डिटेल में जानकारी लेंगे। तो ये लेक्चर थर्ड है हमारा pharmacognosy का, जो कि यूनिट थर्ड में दिया गया है, बी फार्मेसी फोर्थ सेम के और डी फार्मेसी फर्स्ट ईयर में दिया गया है। शॉर्ट नोट्स भी आपको इस vedio के अंदर अवेलेबल कर दिया गया है, ईजी कंटेंट है फ्रेंड्स। तो हमारे चैनल को आप, आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, because हम फार्मा रिलेटेड जो भी vedio आपके लिए अवेलेबल कर देंगे वो उसकी नोटिफिकेशन पहले आपको मिलेगी और आप इजीली हमारी vedio देख सकते हो। फार्मा रिलेटेड बोल रहा हूँ मैं, कोई भी vedio कौन से भी सब्जेक्ट हो आपको आ-, अच्छे से मिल सकते हो और इजीली आप देख सकते हो उसको। तो फर्स्ट लेक्चर में हमने क्या देखा, plant tissue culture and उसके टाइप देखा। अब तक आपने वो vedio नहीं देखा तो हम आप, आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके उस vedio को देख सकते हो। तो चलो लेक्चर को स्टार्ट कर देते हैं। maintenance के बारे में पढ़ेंगे आप, plant tissue culture के maintenance के बारे में फर्स्ट ऑफ ऑल पढ़ेंगे हम। After, uh, sufficient times of cal-, callus growth on the same medium, okay, following changes will occur. तो उसके अंदर स-, का, कुछ चेंजेस यहाँ पर हमको देखने को मिलेंगे। ओके, कल्चर के बाद फर्स्ट क्या देखेंगे, depletion of nutrient in the medium. Nutrient medium जो होता है उसके अंदर डिप्लेशन मतलब, अ, डिप्लेशन मतलब कम होना। ओके, डिप्लेशन यहाँ पर आपको, अ, दिखाई देगा। नेक्स्ट है gradual loss of water, water, water का वहाँ पर ग्रेजुअल लॉस होना स्टार्ट हो जाएगा। Accumulation of metabolic toxin, toxin जो है उसके अंदर न्यूट्रिएंट मीडियम के अंदर वहाँ पर टॉक्सिन एक्यूमुलेट होगा। तो इसको मेंटेन करने के लिए आपको क्या, अ, accumulation of metabolic water, hence the maintenance of growth in callus, it is necessary to subculture the callus. Okay, callus के सब के maintenance की, अ, growth, growth in callus, callus के ग्रोथ के लिए आपको यहाँ पर maintenance करना पड़ेगा। Okay, subculture should be repeated after four to five weeks. Four to five weeks के अंदर आप यहाँ पर रिपीटेड सब कल्चर कर सकते हो। तो maintenance आपको, अ, समझ में आया फ्रेंड्स। उसके अंदर आपको क्या करना चाहिए, अ, कंटिन्यूस वाटर का लॉस होना चाहिए, अ, तो वहाँ पर कुछ मेटाबॉलिक टॉक्सिन वहाँ पर आपको एक्यूमुलेट नहीं होना चाहिए, वहाँ पर एक्यूमुलेट हो चाहिए, हो, हो सकते तो उसको नहीं होना देना चाहिए, उसको आपको अच्छे से मेंटेन करना चाहिए। ओके, न्यूट्रिएंट मीडियम जो होता है उसको आप डिप्लेशन नहीं होना देना चाहिए, उसको इंक्रीज कर लीजिए थोड़ा फार। देख, देख लेते हो method of plant tissue culture. Plant tissue culture आप मेथड देख लेते हो, उसको आप कैसे ग्रो कर सकते हो। Plant tissue culture includes two major methods, उसकी टू मेजर मेथड्स है। फर्स्ट है types of vitro growth. Vitro के अंदर आप ग्रोथ कर सकते हैं कैलस एंड सस्पेंशन कल्चर, उसको कैलस एंड सस्पेंशन कल्चर कहते हैं। नेक्स्ट बी है प्लांट ऑफ एक्सप्लांट। एक्सप्लांट से भी आप प्लांट ग्रो कर सकते हो। कैसे, तो रूट कल्चर से आप, अ, वहाँ पर न्यू प्लांट डेवलप कर सकते हो, सिंगल सेल कल्चर से आप प्लांट डेवलप कर सकते हो, एम्ब्रियो कल्चर के साथ आप, अ, प्लांट डेवलप कर सकते हो, एम्ब्रियो से आप प्लांट डेवलप कर सकते हो, ओव्यूल्स कल्चर से आप प्लांट डेवलप कर सकते हो। तो इसके बारे में हमने फर्स्ट लेसन में पढ़ लिया, वहाँ पे जाके आप अच्छे से इसको पढ़ सकते हो। ओके, अच्छे से वहाँ पर आप इसको देख लेते चलो। उसके टाइप के अंदर हमने पूरा डिटेल में इसकी जानकारी देख ली है। नेक्स्ट है एनवायरमेंटल कंडीशन। तो plant tissue culture के लिए कैसी कंडीशन होनी चाहिए, प्लांट ग्रोथ करने के लिए कैसी कंडीशन होनी चाहिए फ्रेंड्स, अच्छी कंडीशन कैसी होनी चाहिए, तो इस पॉइंट के अंदर देख लेते चलो। There are three important aspect in vitro culture. Vitro culture के अंदर एनवायरमेंटल कंडीशन थ्री होनी चाहिए। कौन कौन सी कंडीशन होनी चाहिए? न्यूट्रिएंट मीडियम फर्स्ट, सेकंड देख लेते चलो एसेप्टिक कंडीशन, और थर्ड एरिएशन कंडीशन। तो देख लेते चलो, फर्स्ट देखेंगे न्यूट्रिएंट मीडियम। न्यूट्रिएंट मीडियम कैसा होना चाहिए? Medium depends upon the type of plant tissue culture. तो मीडियम किस पे डिपेंड होना चाहिए? Plant tissue culture. आप कैसे टाइप का प्लांट वहां पर डेवलप कर सकते हैं tissue culture के अंदर, तो उसके ऊपर न्यूट्रिएंट मीडियम डिपेंड होता है। जनरली न्यूट्रिएंट कंसिस्ट ऑफ, जो न्यूट्रिएंट होता है तो कंसिस्ट होते हैं इनऑर्गेनिक साल्ट। जो इनऑर्गेनिक साल्ट होता है both micro and macro element. Okay, next है a carbon source. Carbon source usually sucrose. Sucrose के लिए कार्बन सोर्स होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट है विटामिन। विटामिन किस प्लांट के लिए? Nicotinic acid, thiamine, peroxide. Okay, next है अमाइनो एसिड, उसके अंदर एग्जांपल एरिजिनाइन। नेक्स्ट है ग्रोथ रेगुलेटर। ग्रोथ रेगुलेटर के लिए आप किसका यूज कर सकते हैं? ऑक्सीजन का यूज कर सकते हो। तो न्यूट्रिएंट मीडियम के अंदर एक कंटेंट होना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा जरूरी होता है फ्रेंड्स। अगर इसमें से एक भी एब्सेंस होगा तो आपका जो प्लांट है तो प्लांट अच्छे से ग्रो नहीं हो सकता। असेप्टिक कंडीशन, असेप्टिक कंडीशन कैसे होनी चाहिए? Nutrient medium consist sugar. Nutrient medium consist of sugar which increase the growth of microbes. जो शुगर होता है तो शुगर अगर न्यूट्रिएंट मीडियम के अंदर ज़्यादा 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 प्रमाण में अगर वहाँ पर प्रेजेंट होता है तो वहाँ पर आपकी जो माइक्रोब्स होती है तो माइक्रोब्स की ग्रोथ हो सकती है। जो इंसेक्ट होते हैं वहाँ वहाँ पर उसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो सकती है। This microbes competed with growing tissue and finally kill it. जो टिश्यू होते हैं तो वो माइक्रोब्स क्या कर सकते हैं, उस टिश्यू को किल कर सकते हैं, उस टिश्यू को खत्म कर सकते हैं। उससे आपका क्या होगा, जो प्लांट ग्रोथ होना चाहिए वो अच्छे से ग्रोथ नहीं हो सकता। नेक्स्ट देख लेते चलो, it's it is important to maintain the aseptic condition. तो माइक्रोब के ग्रोथ के लिए, ग्रोथ जो होती है उसको प्रिवेंट करने के लिए आपको असेप्टिक कंडीशन होना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। उसके लिए आप क्या कर सकते हो, स्टरलाइजेशन कर सकते हो। Sterilization is very important to stop the growth of microbes. Microbes की ग्रोथ स्टॉप करने के लिए आपको स्टरलाइजेशन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। स्टरलाइजेशन अगर आप कर सकते हो अच्छे से तो आपका जो प्लांट होता है तो प्लांट अच्छे से ग्रोथ हो सकता है। इजी यहाँ पर नोट्स दिया गया है तो उसे आप अच्छे से नोट्स बना लीजिए। ओके, तो aeration of the tissue, aeration of the tissue, air air कैसे होना चाहिए, मतलब वहाँ पर एयर अच्छे से होना चाहिए, प्रॉपर एरेशन, प्रॉपर एरेशन होना चाहिए of the culture tissue. Culture tissue के अंदर प्रॉपर एरेशन होना चाहिए। अगर वहाँ पर प्रॉपर एरेशन नहीं होगा तो आपका जो plant tissue culture है वहाँ पर प्लांट आपका अच्छे से डेवलप नहीं हो सकता। Is also an important aspect of culture techniques. Okay, culture techniques के लिए एरेशन बहुत ही होना इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। It is the achieved by the Occasionally stirring the medium by the stirring of by atomic shaker. Okay, तो ये हो गया aeration of plant tissue culture. Aeration मतलब ये वहाँ पर अच्छे से प्रॉपर एरिएशन होना चाहिए। Application of plant tissue culture, application देख लेते चलो, लास्ट पॉइंट है उसका application देख लेते देख लेते चलो। Tissue culture is used to conserve the rare species of in the forest. Okay, forest के अंदर जो भी रेयर स्पेसीज प्रेजेंट है, जो भी रेयर प्लांट प्रेजेंट है, तो उस रेयर प्लांट का कोई भी पार्ट हम वहाँ पर डेवलप कर सकते हैं, मतलब उससे कई ज़्यादा प्लांट्स हम डेवलप कर सकते हैं इस plant tissue culture के अंदर। सेकंड देख लेते चलो, a plant breeder may be tissue culture to the screen cell rather than plants. Okay, large scale growth, वहाँ पर लार्ज प्लांट ग्रो कर सकते हैं हम, बहुत ज़्यादा प्लांट वहाँ पर ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट देख लेते चलो, help in crop improvement, crop improvement में अच्छी हेल्प कर लेता है। Creation of additional genetic variation, additional genetic variation create कर सकता है। Okay, suitable for the breeding of free species, tree species, जो ट्री स्पेसीज होते हैं वहाँ पर ब्रीडिंग करने के लिए सुटेबल होता है। Okay, production of disease free plant, okay, disease free plant यहाँ पर प्रोड्यूस कर सकता है, मतलब कोई भी जो प्लांट हमने प्रोड्यूस किया उसके अंदर डिसीज प्रेजेंट नहीं होगी, एब्सेंस डिसीज यहाँ पर एब्सेंस हो सकते हैं। तो ये, ये उसके application अच्छे से नोट्स बना लीजिए application के अंदर। Selection of plants resistant to toxins virus it's, okay, जो टॉक्सिन्स और वायरस के प्लांट होते हैं तो उसको रेजिस्ट कर देता है प्लांट टिश्यू के अंदर, मतलब उसके जो वायरस और टॉक्सिन्स होते हैं ना, तो उसको यहाँ पर ग्रो नहीं होने देता इस plant tissue plant tissue culture के अंदर। अगर फ्रेंड्स आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा, ये लास्ट वीडियो था हमारा pharmacognosy यूनिट थर्ड का, यहाँ पर हमारा यूनिट थर्ड खत्म हो चुका है। तो इस वीडियो का सब्सक्राइब जरूर करना, जैसे हम आ, आ, फार्मा रिलेटेड vedio अपलोड करेंगे तो उसी नोटिफिकेशन पहले आपको मिलेगी और आप इजीली हमारे वीडियो देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.